ओम सिरी गनी सायनम दोस्तू एश्टू समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक श्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 18 अगस्त गुरुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान देना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपून जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो जीवन साती से आज आपको शहुक प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होनी की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्यावी प्राप्त होनी की संभावना बन रही है साथे साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा दूसरी और विद्ध्यार्तियों को भी उच्छ सिद्ध प्राप्त करने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं जिससे उनकी लंबे समय से प्रतिक्षित उच्छ सिद्ध की कामना पूरी हो सकती है जिया दोस्तो कारे च्छेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको नेने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कारे इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल समपत्ती प्राप्ती के लिए भी निवेस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है कामकाज से संबंदित किसी मित्र से भी संबंद अच्छे हो सकते हैं यह दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, परिवारिक जीवन में उल्लास में वातावरन रहेगा, सुब समाचार मिलने से तथा प्रवास होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा, मित्रों से सैयोग मिल सकता है, यदि आप घर परिवार के साथ किसी कारण को करने का प्रतन करते हैं, तो वह भी आज सफल हो सकता है, जिससे आपका मन बहुत दिप्रसन रहेगा, दोस्तों साथी साथ यदि आप नोकरी करते हैं, तो भी साइड व्यवसाय करने का आज आप प्रतन कर सकते हैं, या किसी के साथ मिलकर कारण व्यवसाय को नई द हो सकती है दोस्टो बात के लेते हैं OMG क्लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्टो कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतरिक्त आप अपने करेचित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलू पर अधिक समय देने तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्यता आपके कारयले में आपको परिसानियों का सामना करना पड़ सकता है कारय सफलता के लिए आपको द्रण इक्षा सकती और मनोवल की आवशकता होगी साथी साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचित रहेंगे फिर भी आपके घर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रबंद पहले से ही तैयार करना चाहिए ताकि प्रतिकूल समय में परिसानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहां सुनी हो सकती है माता का शयोग तथा सुक प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सयोग और सुक को लेकर सस्पेंस हो सकता है साथी साथ कारे छेतर में भी काम के अधिकता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी परदोड के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम वानी पर सेयम रखे अन्यता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तो आप बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विरत्दी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती है करेंगे इससे आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी व्रत्दी होगी जैदोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के उपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें साथे साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज का दिन आप के लिए बहुती लकी सावित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका VSI केरियर का रहने वाला है दोस्तो आज ग्रेहों के इस्तिपी आपके अनुकूल रहने से आरत्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब केश दिती रहेगी विध्यार्तियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तों साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तों धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तों कारे छित्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला कि कारवार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिती रहेगी नौकरी में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशेश रूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्चाएं अधिक परिशान आपको कर सकती हैं इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्थ रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इश्नान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान शिरी हरी विश्णुजी का दक्षनावरती संख में जल भरकर अभिशेक करें जा दोस्तो इस प्रकार अभिशेक करने से भगवान श्री हरी विश्णुजी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशानिया चल रही हैं समस्त परेशानियों कंत करेंगे और आपको सीख रही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहे बहुत यास सानी से बनती चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री हरी विश्णु जी का सिरवाद आपको प्राप्त हो शक्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैश्री हरी विश्णु अवस्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद